Egg sandwich and chicken noodles वाला। रमेश विदेश में पढ़ाई की और वहीं पर नौकरी भी कर रहा था। इस बार वो कुछ दिनों की छुट्टियाँ लेकर अपने माता पिता को मिलने गाँव आया था। एक दिन रमेश गाँव के एक होटल में जाता है, जहाँ एक सैंडविच और चिकन नूडल्स मिलते थे। तब रमेश वहाँ के वेटर से बदतमीजी से बात करता है।
अरे ओ वेटर, मैं कब से यहाँ बैठा हूँ, कब आएगा मेरा ऑर्डर? क्या अपने कस्टमर का ऐसे ध्यान रखते हो आप? कहाँ है आपका मैनेजर, बताओ मुझे। अभी मैं तुम्हारी शिकायत करता हूँ और नौकरी से निकाल देता हूँ। नहीं नहीं सर, देखिए ऐसा मत कीजिए। वो क्या है कि ज्यादा कस्टमर होने की वजह से ऑर्डर के लिए देरी हो गई। मैं अभी लाया आपका ऑर्डर सर। सुना था कि यहाँ के एक सैंडविच और चिकन नूडल्स बहुत स्वादिष्ट है। सोचा चलो मैं भी स्वाद ले लूं, पर नहीं, यहाँ तो कुछ अलग ही माहौल चल रहा है। अब तो मुझे कुछ नहीं चाहिए। मैं इस पूरे होटल की कंप्लेंट करता हूँ फूड डिपार्टमेंट में। और वैसे भी मैं तुम जैसे गरीब के मुंह नहीं लगता। अब तुम अपने मालिक को लेकर आओ यहाँ पर।
रमेश गुस्से से बात कर ही रहा था कि तभी पीछे से एक बुजुर्ग व्यक्ति की आवाज आती है। वो बुजुर्ग व्यक्ति बहुत ही साधारण कपड़े पहने हुए था।
क्या बात है बेटा, क्यों इतना गुस्सा कर रहे हो? शांत हो जाओ। देखो, तुम्हारी वजह से इस होटल का माहौल खराब हो रहा है। अरे ओ बूढ़े, चुप हो जा, तुझे कुछ नहीं पता, बीच में अपनी टांग मत अड़ा। विदेशी अच्छा है, वहां कोई किसी के बीच भी नहीं आता। और एक ये मेरा भारत है, हर किसी को बीच में घुसने की आदत हो चुकी है यहाँ पर।
तब वो आदमी को बहुत गुस्सा आता है और वो रमेश को एक थप्पड़ मार देता है।
जिस मिट्टी में जन्म हुआ वहां के बारे में ऐसे गलत बोलते हुए शर्म आनी चाहिए। चले जाओ यहाँ से और कभी वापस मत आना।
उसी वक्त वहां रमेश के पिता आते हैं और वो उस आदमी के सामने हाथ जोड़कर माफी मांगने लगते हैं।
मोहन जी, माफ कर दीजिए मेरे बेटे को, गलती हो गई उससे। ठीक है, पर समझा दो अपने बेटे को।
दरअसल उस आदमी का नाम मोहन था। मोहन वहां से चला जाता है तो रमेश भी अपने पिता के साथ घर आता है। घर आने पर रमेश अपने पिता से कहता है,
अरे पिताजी, उस बूढ़े आदमी ने मुझे मारा, आपने उसे सुनाने के बजाय उस आदमी से माफी मांगी। पिताजी, आपने ऐसा क्यों किया? बेटा, अपने से बुजुर्ग आदमी से ऐसे बात नहीं करते, और तुम्हें कुछ पता भी नहीं उस महान आदमी के बारे में। तुम उसके खिलाफ, तुम्हें तो उसके खिलाफ बात करने का अधिकार भी नहीं है। महान आदमी मतलब क्या है? कौन है वो, कैसा है महान, बताइए तो जरा।
बेटा, ये मोहन जी है, इनके दो बेटे थे। बेटों की पढ़ाई और उनकी परवरिश के लिए इन्होंने खूब मेहनत की। बेटों को नौकरी लग गई। उनकी बड़ी ही शानदार तरीके से इन्होंने शादी भी करवा दी। साथ साथ अपना सब कुछ उन बेटों के नाम करवा दिया। लेकिन उनके बेटे हैं कि उन्होंने एक दिन इनको ही घर से बाहर निकाल दिया और सब कुछ बेच बाच कर विदेश चले गए और वही सेटल हो गए।
पिता रमेश को मोहन जी की कहानी सुनाते सुनाते भावुक हो जाते हैं और आगे कहते हैं, मोहन उसी गाँव के रेलवे स्टेशन पर रात गुजारने लगता है। उसकी कोई मदद नहीं कर रहा था। बेटों ने तो जैसे मुँह ही फेर लिया था। मोहन अब अपने खाने के लिए भीख मांगने लगा था। एक दिन मोहन भीख मांगते मांगते एक विदेशी यात्री के पास जाता है।
सर, कुछ खाने के लिए हो तो पैसे दीजिए, बहुत भूख लगी है। Oh, poor man, take my food, poor man.
विदेशी के पास एक सैंडविच और चिकन नूडल्स थे। वो विदेशी मोहन को बड़े प्यार से अपना खाना देता है और उससे बातें करने लगता है। मोहन भी उसे अपनी सारी हकीकत बताता है। मोहन विदेशी का खाना खाकर संतुष्ट हो जाता है और कहता है,
सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। एक बात पूछनी थी, यह ऐसा खाना मैंने पहली बार खाया, बहुत ही अलग और स्वादिष्ट है sir. Oh, thank you, poor man. Actually, I am a chef. मैं एक शेफ हूँ। मेरा विदेश में बहुत सारा होटल्स है। मैं यहाँ इंडियन खाना सीखने आया हूँ। वैसे तुम यूँ भीख मांगने से अच्छा अपना कोई व्यापार क्यों नहीं शुरू करते? सर, मेरे पास कुछ नहीं है, मैं कैसे व्यापार शुरू करूँ, वो भी इस उम्र में। Oh, poor man, there is no limit for doing any business. मैं तुम्हें एग सैंडविच और चिकन नूडल्स बनाना सिखाता हूँ, चलो मेरे साथ।
वो विदेशी मोहन को अपने साथ ले जाता है और उसे एक सैंडविच और चिकन नूडल्स बनाना सिखाता है। मोहन भी बड़ी ही लगन से सब कुछ सीख लेता है। एक दिन मोहन खुद अपने हाथ से एक सैंडविच और चिकन नूडल्स बनाकर विदेशी को खिलाता है।
Oh my God, this is very tasty. Super Mohan, मैं बहुत खुश हुआ। अब तुम अपना होटल शुरू कर सकते हो। ये सब तो मैं आपकी वजह से सीख पाया। कोई परिचय ना होने के बाद भी आपने मुझे सिखाया और मौका दिया, मुझमें नई उम्मीद जगाई। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
वो विदेशी वापस जाते जाते मोहन को कुछ पैसे देता है ताकि मोहन अपना होटल खोल सके। मोहन गाँव में आकर एक सैंडविच और चिकन नूडल्स का होटल शुरू करता है। मोहन के हाथ का चिकन नूडल्स और एक सैंडविच लोगों को बहुत पसंद आता है और इसी तरह से मोहन इस उम्र में भी कामयाब हो जाता है। और रमेश के पिता आगे कहते हैं,
मोहन जी उस एक सैंडविच और चिकन नूडल होटल के मालिक है।
उन्होंने कई सारे गांव में ऐसे होटल शुरू किए। आज उनके पास पैसों की कोई कमी नहीं, पर फिर भी आज वो जमीन पर चलते हैं बेटा, उन्हें कोई घमंड नहीं है। और हाँ बेटा, तुम आज विदेश में पढ़ पाए, तुम्हें नौकरी मिली, वो भी इनकी ही वजह से। मोहन जी तुम जैसे मेहनती और गरीब बच्चों के पढ़ाई में मदद करते हैं, और तुम हो बेटा कि तुमने उस नेक आदमी को ही भला बुरा कह दिया। पिताजी मुझे माफ कर दीजिए, आज मेरी आंखें खुल गई, मैं जान गया कि उस आदमी की क्या कीमत है। बेटा माफी मांगनी है तो मेरी मत मांगो, जाओ और जाकर मोहन जी से माफी मांगो।
रमेश तुरंत मोहन के पास जाता है और कहता है।
सर मैं आपको नहीं पहचान पाया, मुझसे गलती हो गई, मुझे मेरी गलती का एहसास हो गया, मुझे माफ कर दीजिए सर। बेटा कोई बात नहीं, पर हाँ आज के बाद किसी को कम मत समझना और खुद से जितना हो सके उतने गरीबों की मदद करना।